बहुत हुआ सम्मान बेटा बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
भाई साहब, मैं बहुत बड़ा मोदी भक्त हूँ और मोदी जी के बारे में अगर किसी ने कुछ भी अंट संट बोला तो समझ लेना मतलब मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हाँ नहीं मतलब मुझसे और भी बहुत बुरे बुरे लोग हैं मतलब मोदी जी के साथ में, लेकिन मैं चूँकि मोदी जी के भक्त हूँ इसलिए मोदी जी के बारे में कुछ नहीं सुनना चाहता हूँ मैं। हाँ देखना मोदी जी से जो मतलब ये सब ऊट पटांग की हरकतें करवा रहे हैं उनको देखना भुगतना पड़ेगा। किसको? अरे ये बीजेपी वालों को है? अरे बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए। मोदी जी हमारे बुजुर्ग हैं और इतनी गर्मी में, धूप में, लू में, है ना, यहाँ से रैली, वहाँ से रैली, वहाँ से लंबी लंबी छुड़वा रहे हैं बीजेपी वाले अपने जीतने के चक्कर में। एक बुजुर्ग को बताइए कहाँ कहाँ धूप में और लू में जो है धक्के खाने के लिए छोड़ दिया। मैं मोदी भक्त हूँ, मैं मतलब बहुत हाँ गुस्से में हूँ, बाकी सब ठीक है। और ये बीजेपी वाले मोदी जी को निचोड़ने में लगे हुए हैं। पचहत्तर साल के बुजुर्ग हैं। हम और आप अपने घरों में बुजुर्गों का कितना सम्मान करते हैं। दादाजी होते हैं, पिताजी होते हैं, उनको एक चारपाई में बिठा देते हैं, वहाँ पे खाना पानी, चाय पानी उनकी सेवा करते हैं कि नहीं नहीं आप आराम करो, है? और ये बीजेपी वाले एक बुजुर्ग को इधर बिहार चले जाओ रैली, बिहार से उड़ीसा, उड़ीसा से उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से बंगाल, है? और ये जो मोदी जी बोल रहे हैं ना कुछ भी जो अंट शंट, हाँ दुनिया भर का ये मंगलसूत्र, मैं बंगाल में पिछले जन्म में पैदा हुआ था या तो अगली जन्म में पैदा होऊंगा, और ये नेहरू जी ने ये ये भाई साहब मोदी जी कुछ नहीं बोल रहे हैं। हाँ ये हमारे मोदी जी से बुलवाया जा रहा है, बीजेपी वाले चुनाव जीतने के चक्कर में हमारे मोदी जी से अंट संट बुलवा रहे हैं। हा? हमें भाई साहब मोदी जी का अपमान बिल्कुल बर्दाश्त नहीं। बीजेपी को मतलब ऐसा सबक सिखाएंगे ना, हाँ अब ऐसे देश वाले सबक सिखाएंगे भी। हाँ इस बार देखना बीजेपी का डब्बा गुल ना हो तो बोल देना। एक बुजुर्ग आदमी से बताइए, है? अब बताओ मोदी जी से कहलवा रहे हैं कि मनमोहन सिंह ने एक बार कहा था कि वो जो भी संसाधन फलाना ढिमाका पता नहीं क्या क्या, मनमोहन सिंह अंग्रेजी में बोलते थे, अब मोदी जी को तो अंग्रेजी समझ में नहीं आती, कौन बताता है? ये बीजेपी वाले ही लोग अंट संट तोड़ मरोड़ के मोदी जी के टेलीप्रॉम्प्टर में लिख देते हैं और उनको पढ़ के बेचारा बोलना पड़ता है कि एक बार मनमोहन सिंह ने और फिर ऐसा हुआ तो बहनों और भाइयों मंगल सूत्र तुम्हारी औरतों का नोच करके कांग्रेस वाले बेच देंगे। क्या मोदी जी को इतना नहीं पता है, है? कि कांग्रेस वाले ये सब हरकतें करेंगे? मोदी जी को पता है, ये बीजेपी वाले मोदी जी से बुलवा रहे हैं ताकि खुद चुनाव जीत सकें, बीजेपी की सरकार बन सके। इस चक्कर में बेचारे एक बुजुर्ग को है सारा दिन मतलब झूठ बुलवा रहे, अंट संट बुलवा रहे, रैली पे रैली करवा रहे है? तो भाई साहब हम मोदी भक्त हैं, हाँ हमारे मोदी जी को कुछ भी बोलेगा ना, देखना हम तो सब बीजेपी वालों को डब्बा गुल होगा। एक बुजुर्ग आदमी के ऊपर इतना अत्याचार चुनाव जीतने के लिए है?
भाई बुजुर्ग आदमी दस साल उन्होंने अपने दे दिए हा? अब आप लोगों को तो उनकी सेवा करनी चाहिए। उनको कहीं किनारे बैठाल करके उनको ठंडा पानी और चीज़ें आराम से मनोहर कहानियाँ उनको पढ़नी चाहिए या कुछ और भी करे, मोर को दाना खिलाए, है, पशु पंछियों के साथ प्रेम करें तो उनको तुम गर्मी में रैलियां और धूप और लंबी लंबी झूठ बुलवा रहे हो मोदी जी से, ये बर्दाश्त नहीं होगा मोदी भक्तों को। हाँ मोदी जी आपको भी तो सोचना चाहिए। अब मोदी जी क्या सोचेंगे, इनको कोई साढ़े आठ हजार करोड़ के प्लेन में बैठा देता है, राशन पानी के रास्ते में जूस वूस पीते अपना मशरूम मशरूम खाते हुए चले जाओ, और वहां जाके टेलीप्रॉम्प्टर लगा दिया इधर उधर, हाँ टेलीप्रॉम्प्टर ऐसे ही लगता है, नहीं नमाज नहीं पढ़ रहे हैं यार मोदी जी। हाँ? क्या होता है कि जरा सा ऐसे कर दिया तो लोग हद हो गई यार। हा? ये बीजेपी वाले जो अंट संट ये मुसलमान और ये वो चुनाव के टाइम पे बुलवा रहे हैं, मोदी जी का ऐसा कुछ नहीं है। मोदी जी मुसलमानों से भी बहुत प्यार करते हैं, हम्म जैनों से भी प्यार करते हैं, हिंदुओं से भी प्यार करते हैं, वो बहुत प्यारे आदमी है। देखा नहीं गुजरात में मुसलमानों से कितना प्यार किया उन्होंने, तब जाकर के वो गुजरात से निकल करके तब वो दिल्ली पहुंचे, प्रधानमंत्री बने। तो मोदी जी ऐसे नहीं है, ये भाजपा वाले उनसे करवा रहे हैं। तो भाइयों बहनों, जो आपके मोदी जी से इस बुजुर्गावस्था में गली गली में घुमा करके रैली करवा करके, है ना, अब वो फड़फड़ फड़ ऐसा कुछ बोल भी जाते हैं, उनसे जो गलत बुलवाया जा रहा है, इसलिए भाई साहब बीजेपी को माफ नहीं करना है और बुरी तरीके से निचोड़ के हरा करके बीजेपी को किनारे लगा करके हमें मोदी जी के अपमान का बदला लेना है भाइयों बहनों।
बहुत हुआ सम्मान बेटा बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।